हेलो एवरीवन, आज मैंने बनाए हैं मटर पनीर समोसा। मैं आपको ये एक तोड़ के भी दिखाती हूँ कि ये कितना बढ़िया बना है और कितना टेस्टी बना है। ये बहुत ही अच्छे बने हैं और बहुत ही क्रिस्पी और एकदम खस्ता, और ना ही इन पे एक पे भी बबल्स आए हैं और ना ही किसी का भी कलर कहीं पे भी चित्ती लगी है, क्योंकि इसे बनाने के लिए थोड़ी सी टिप्स और ट्रिक्स की ज़रूरत होती है, तो उसी से हमने ये बनाए हैं। और इसके बीच-बीच में मैंने कुछ टिप्स भी दी है, तो जिससे ये बहुत ही बढ़िया बनते हैं। सबसे पहले हम बना लेते हैं इसकी Stuffing. इसके लिए मैं पैन में डाल रही हूँ एक टेबल स्पून जितना ऑयल। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच राई, जीरा, सौंफ, एक कटी हुई हरी मिर्ची, थोड़ा सा अदरक कद्दूकस किया हुआ। इसे हम फ्राई कर लेंगे। अदरक को हमें बहुत ज़्यादा सौते नहीं करना है। उसके बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ एक प्याज कटा हुआ। ये एक छोटा प्याज ही है, अगर आप ज़्यादा लाइक करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। प्याज हल्की से ट्रांसपेरेंट हो जाएँगे, उसके बाद में हम इसमें डालेंगे एक कप जितनी मटर। मैंने ये फ्रेश मटर ली है, अगर आप फ्रोजन मटर ले रहे हैं तो वो भी ले सकते हैं, पर अभी सीज़न में मटर है तो हम इजीली फ्रेश मटर यूज़ कर सकते हैं। इसमें मटर का कलर ऐसा ही बना रहे और इसका टेस्ट अच्छा है, इसके लिए मैं डाल रही हूँ इसमें आधा चम्मच जितनी शक्कर। ये इसकी एक बहुत ही बढ़िया टिप है, आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखना। इसे आप एकदम धीरे आंच पे ही फ्राई करें, नहीं तो ये मटर एकदम से उछलने लगेंगे और आपके फेस पर भी आ सकते हैं, उसका आप बिल्कुल ध्यान रखें। तो हम इसमें डालेंगे मसाले। मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, दो चम्मच जितना धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच किचन किंग मसाला। फिर आप इसमें डाल दें स्वाद अनुसार नमक। अब हम इस सबको मिक्स कर लेंगे, जिससे ये सारे मसाले अच्छे से भुन जाएँगे इसमें। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा आलू। इसको मैंने उबाल के और काट के रख दिया है। अब मैं इसे मिक्स कर रही हूँ इसमें। इसे हम इस तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा दबाते हुए। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, दो टेबल स्पून जितना, और इसे मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ डेढ़ सौ ग्राम जितना पनीर। इसके मैंने बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं।
इसे हम इसमें मिक्स कर लेंगे। अगर आप इसे कद्दूकस करके डालना चाहते हैं तो कद्दूकस करके भी ऐड कर सकते हैं इसमें, पर मैं ये इसी तरह से डालती हूँ। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच amchur powder. अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं खटाई के लिए। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हींग। आप सोच रहे होंगे कि हींग इसमें सबसे लास्ट में क्यों डाल रहे हैं, तो इसमें इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। इस तरह से आप भी कभी ट्राई करके देखना। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी किशमिश, थोड़े से काजू के टुकड़े, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। अगर आप इसमें मसाले और ज़्यादा तीखे पसंद करते हैं तो थोड़ा और स्पाइसी बना सकते हैं इसको, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और मसाले मिला सकते हैं इसमें। मैंने इसमें गरम मसाला नहीं डाला है क्योंकि मैंने इसमें किचन किंग मसाला मिलाया था इसलिए। और ये मसाला बहुत ही परफेक्ट बना है। मैंने इसमें नमक थोड़ा सा और मिलाया है, बाकी और कुछ भी नहीं डाला है। तो ये मसाला बिल्कुल बन के रेडी है इसकी Stuffing. अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। अब मैं लगाती हूँ इसका आटा। इसके लिए मैंने लिया है ये 250 ग्राम जितना मैदा। इसमें मैं डाल रही हूँ एक टेबल स्पून फुल भर के रवा। जो बारीक वाली सूजी आती है वही लेनी है हमें। और स्वाद अनुसार नमक, वन फोर टीस्पून जितना अजवाइन डालेंगे। इसको हम हाथ से इस तरह से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आए। इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच नींबू का रस। ये हमारे समोसे को और भी खस्ता और बढ़िया बनाएगा। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ घी का मोयन। आप तेल का भी डाल सकते हैं। इसमें हमें मोयन थोड़ी अच्छी क्वांटिटी में डालना होता है। मैं इसमें तीन टेबल स्पून जितना डाल रही हूँ और हम इसे मिक्स करके देख लेंगे। अगर ज़रूरत लगी तो हम इसमें और ऐड करेंगे। इसमें हमें इस तरह का मोयन चाहिए, एकदम मुट्ठी बंद, कि हम मुट्ठी बांधे तो बिल्कुल इजीली बन जाए और वो बिखरे भी नहीं। अब मैं इसे गुनगुने पानी से गूंथ रही हूँ। इससे ये आटा बहुत ही बढ़िया लगता है। आप कभी भी मठरी बनाते हैं या समोसा, कचौरी तो उसका आटा हमेशा गुनगुने पानी से गूंथें। और इसका आटा हमें रोटी के आटे से भी थोड़ा टाइट लगाना है, पूड़ी के आटे जैसा। इस तरह का टाइट आटा लगाना है। अब हम इसे ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम आटे को चेक कर लेंगे और इसे थोड़ा सा मसल कर चिकना कर लेंगे। अब इस आटे की दो पीसेस करेंगे और इसका एक रोल बना देंगे और इससे इस तरह के हम जो पूड़ी होती है उसकी साइज़ की लोई निकालेंगे। हम इसके मिनी समोसे बना रहे हैं, इसलिए मैं इतने लोई निकाल रही हूँ। अगर आपको बड़े समोसे बनाने हैं जो नॉर्मल साइज़ के होते हैं तो आप इसकी थोड़ी बड़ी लोई निकालें। फिर हम इसकी लोई बना लेंगे।
अब हम इसे बेल लेंगे। इतनी पूरी बेलने के बाद में मैं इसे एक बार लम, लंबा बेलूँगी इस तरह से। इस तरह से बेलने के बाद में मैं इसे बीच में से कट कर दूँगी। फिर इसकी पूरी के इस पार्ट पे हम थोड़ा सा पानी लगाएँगे और इसे इस तरह से कॉर्न बना लेंगे। इस तरह से हमें इसका कॉर्न बनाना है और इसे अच्छे से चिपका देना है अंदर से बाहर तक। इसका नीचे का जो कॉर्नर है इसे आप अच्छे से सील कर दें। फिर सबसे पहले उसमें एक मटर का दाना डालें जिससे इसका शेप प्रॉपर बना हुआ रहे। फिर इसमें डालूँगी मैं एक चम्मच जितना सम, ये मसाला। इसे हमें थोड़ा सा दबा दबा के भरना है। इसे इस तरह से दबा दबा के भरने के बाद में जो इसकी किनारी है इस पर हमें पानी लगाना है अंदर की साइड में, और इधर से एक प्लेट लेते हुए हमें इसे चिपका देना है इस तरह से, जिससे इसका प्रॉपर शेप आ जाए और ये समोसा बैठ जाए इस तरह से। मैं आपको एक और बना के बताती हूँ। इसकी जो किनारी है इस पर हम लगाएंगे पानी और इसे इस तरह से जोड़ देंगे। यहाँ से बिल्कुल अच्छे से इसे प्रेस करके बंद करते हुए हमें इसे जोड़ देना है। फिर इसमें सबसे पहले डालना है एक मटर का दाना, जिससे इसका शेप बिल्कुल बराबर रहे। फिर इसमें डालना है एक चम्मच जितना मसाला और मसाले को दबा दबा कर हमें इसमें भर देना है, जिससे कि इसमें कहीं भी एयर नहीं रहे और ये फटे नहीं। फिर उसके बाद में इस तरह से हमें इसे शेप देना है। फिर इसकी जो किनारे हैं इस पर भी हमें पानी लगा के और इसे चिपका देना है। यहाँ से इस तरह से एक चुन्नट लेते हुए पीछे से और इसे चिपकाना है। फिर इधर से हल्का सा ट्विस्ट करते हुए इस तरह से हमें ये बंद कर देना है। ये बिल्कुल परफेक्ट समोसा बन के तैयार हो गया है। इसका ऊपर का भी आप देख सकते हैं, इसकी नोक एकदम वैसी की वैसी है। इस तरह से हम ये सारे समोसे बना लेंगे। ये हमारे mini samosa मैंने बना के तैयार कर लिए। अब हम इसे फ्राई करेंगे। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने रखा है। अब मैं इसमें थोड़ा सा मैदा डाल के देखूंगी। ये हमें इस तरह का चाहिए, एकदम से ऊपर नहीं आना चाहिए। अब हम इसमें डाल देंगे समोसे और आंच एकदम धीरे रखनी है हमें इसकी। अब हम इसे हल्का सा पलट लेंगे।
इसे आप एकदम धीरे आंच पर ही फ्राई करें और इसे तलने के लिए हमेशा हैवी बॉटम कढ़ाई ही यूज़ करें, जिससे कि ये जले नहीं। आप देख सकते हैं अभी ये लाइट गोल्डन कलर के हुए हैं। हमें इससे थोड़ा सा और डार्क कलर चाहिए है। ये बिल्कुल फ्राई होके रेडी है, आप देख सकते हैं। अब मैं इन्हें निकाल रही हूँ। इसमें अभी कुकिंग प्रोसेस चल रहा है तो पाँच से दस मिनट में ये थोड़ा सा और डार्क कलर के हो जाएंगे। ये हमारे एकदम क्रिस्पी गर्मा गर्म मटर पनीर समोसा बनके रेडी है। अभी मटर का सीज़न है तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं और एकदम बढ़िया और खस्ता। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे आपको मेरे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.